नमस्कार, मैं सोनू, आप देख रहे हैं जीवन जीने की कला। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे सत्यानाशी के औषधीय गुणों के बारे में और कमाल के फायदों के बारे में। यह इतना गुणकारी पौधा है कि कितना भी पुराना घाव हो, दांत, खाज, खुजली हो, उसे चुटकियों में ठीक कर देता है। सबसे बड़ी बात यह है कि यह पौधा बांझपन को जड़ से समाप्त कर देता है। यह भारत के सभी स्थानों पर पाया जाता है और मुख्य रूप से शुष्क क्षेत्रों में ये बहुतायत में पाया जाता है। ये खेत खलिहान, नदी नाले के किनारे आसानी से आपको दिख जाता है। यह दो प्रकार के फूलों वाला होता है, एक पीले फूल वाला और दूसरा सफ़ेद फूल वाला। ये दोनों प्रकार के पौधे औषधीय रूप से समान होते हैं, समान रूप से फायदेमंद होते हैं। इसके पत्ते कटीले होते हैं और अगर इसे आप तोड़ेंगे तो इसमें से सुनहले कलर का, गोल्डन कलर का दूध निकलता है। ये कमाल का होता है। ये पौधा औषधीय गुणों से भरा हुआ है, लेकिन इसके कुछ विशेष गुणों के बारे में इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं। निसंतान या फिर बांझपन की समस्या में ये बहुत कमाल की औषधि के रूप में कार्य करता है। ये एक ऐसी समस्या है जिससे आदमी टूटता जाता है। इंसान के पास सब कुछ होते हुए भी जब कोई संतान नहीं होती है तो इंसान बहुत दुखी हो जाता है। निसंतानता का प्रमुख कारण होता है बीज में शुक्राणुओं की कमी होना, यानी कि पुरुषों में समस्या होना, जो कि स्पर्म काउंट है वो कम हो जाता है, तो इसलिए समस्या होती है। तो इसको ये जड़ से समाप्त करता है। अगर कोई भी व्यक्ति इस समस्या से परेशान है तो सत्यानाशी के पौधे की जड़ लेकर के आइए, उसे छाया में सुखा लीजिए, इसका पाउडर बना लीजिए। इसके बाद सुबह खाली पेट एक से दो ग्राम इसकी मात्रा सुबह दूध के साथ लीजिए। नियमित सेवन करेंगे तो चौदह दिन के अंदर में आपके निसंतानपन की समस्या या फिर पुरुषार्थ की समस्या जड़ से समाप्त हो जाएगी। यदि यह समस्या अधिक उम्र के व्यक्ति को है तो इसका सेवन अधिक दिनों तक करना पड़ सकता है, ये ध्यान रखिएगा। अगर हम इसके जड़ों को धो करके इसका पाउडर बना लें और इसका प्रयोग सुबह मिश्री के साथ करें तो भी निसंतानपन की समस्या खत्म होती है, संतान की प्राप्ति होती है। इसके लिए यह रामबाण औषधि की तरह से कार्य करती है। इसके लिए आपको एक और प्रयोग बता देते हैं। इसके लिए क्या कीजिए कि सत्यानाशी की जड़ों को ले आइए और उसे पीस लीजिए और इसके बाद पाउडर बना लीजिए। एक ग्राम पाउडर लीजिए और इतनी ही मात्रा में आप बरगद का दूध लीजिए। इन दोनों को आपस में मिला करके चने के आकार की गोली बना लीजिए। ध्यान रखिएगा, ज़्यादा मात्रा मत लीजिएगा। कभी आप सोचें कि ज़्यादा लेंगे तो जल्दी हमको फ़ायदा होगा, ज़्यादा फ़ायदा होगा, तो नहीं होगा, बल्कि आपको नुकसान होने लगेगा। तो इसलिए सिर्फ इतनी ही मात्रा आपको लेना है। ध्यान रखिएगा, एक ग्राम की मात्रा और चने के बराबर की गोली बना लेनी है। लगातार सुबह शाम आपको एक एक गोली लेना है। दूध के साथ ले सकते हैं या गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं, दोनों तरीके से फ़ायदेमंद होगा। आपके जीवन की सभी समस्याओं को ये जड़ से समाप्त करता है। इसके अलावा ये अस्थमा को जड़ से समाप्त करता है। इसके लिए इसकी जड़ का चूर्ण एक से आधा ग्राम की मात्रा में दूध या गर्म पानी के साथ लीजिए, अस्थमा रोग अपने आप ठीक होने लगेगा। इसके अलावा मान लीजिए किसी के स्किन पर इन्फेक्शन है तो भी ये कमाल की औषधि है, घाव को भी जल्दी भरता है। इसके लिए आप इसके दूध को डायरेक्ट लगा सकते हैं तोड़ करके। और अगर ये नहीं है, स्किन पर इन्फेक्शन की समस्या है, दांत खाज खुजली है, तो आप एक काम कीजिए, सरसों ऑयल लीजिए या फिर आप लीजिए कोकोनट ऑयल या फिर अरंड का तेल। इसमें आप इसकी जड़ को और तने को डाल दीजिए, पत्तियों को डाल दीजिए और उबालना स्टार्ट कीजिए। तब तक उबालिए जब तक वो काली ना हो जाए। जब काली हो जाए उनको छान दीजिए, ऑयल रख लीजिए, ऑयल को वहां पर लगाइए स्किन पर जहां दांत खाज खुजली की समस्या है या घाव है। ये इन्फेक्टेड नहीं होने देगा, उसको बहुत जल्दी ठीक कर देगा, बैक्टीरिया और कवक को मार देगा। एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर होता है, एंटीफंगल गुणों से ये भरपूर होता है, तो इसीलिए बहुत कमाल के औषधि के रूप में कार्य करता है। इससे ये लाभ प्राप्त कर सकते हैं। वैसे तो इसके बहुत सारे गुण हैं, पर आज के इस वीडियो में इतने ही गुण हमने आपको बताए। कैसी लगी ये वीडियो, आप सभी अपनी इस पर प्रतिक्रिया जरूर दें। साथ ही साथ वीडियो को व्हाट्सएप, फेसबुक पर अपने दोस्तों के साथ, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर जरूर करें, ताकि किसी को अगर ये समस्या है तो उनकी समस्या जड़ से समाप्त हो सके और वो अपने जीवन को खुशहाल ढंग से जी सके। हमारा ये प्रयास है, आप इसमें भागीदार बने। प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। फिलहाल आज के इस वीडियो को इतना ही रखते हैं, विदा लेते हैं आज के इस वीडियो से। जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।